ये movie काफ़ी है देश बर्बाद करने के लिए। नो डाउट की movie बहुत सुंदर थी। movie ने हमारे धर्म को बहुत अच्छे तरीके से हमारे आगे पेश किया, खास करके बहुत सारे खूबसूरत सीन, जैसे कि akshay kumar के आगे चलने पर नंदी का पीछे आना और खास करके जिस वक्त akshay kumar नहा रहे थे उस वक्त का सीन भाई सबसे ज़्यादा खूबसूरत था। लेकिन फिर भी movie अपने रास्ते से भटक जाती है। movie शुरुआत करती है सेक्स एजुकेशन को लेकर, लेकिन एंड आते आते ये एक जजमेंट पास करने लग जाती है। तो movie की स्टोरी क्या है? दरअसल movie की स्टोरी है कि एक बच्चा विवेक अपने स्कूल के बाथरूम में मास्टरबेट कर रहा था और वहां वो पकड़ा गया। उसकी वीडियो वायरल हो जाती है। उसके बाद उसे स्कूल से निकाल दिया जाता है, लेकिन उस बच्चे का पिता यानी कि कांति शरण मुदगल कोर्ट में जाकर ये केस करता है कि उसके बच्चे ने कोई भी गलत काम नहीं किया था। ये movie फर्स्ट हाफ बहुत अच्छे तरीके से यूज करती है, लेकिन movie मात खा जाती है अपने सेकेंड हाफ में। movie पता नहीं कब सेक्स एजुकेशन देते देते ये movie लोगों को मास्टरबेट करना सिखाती है, लोगों को ये सिखाती है कि मास्टरबेट करना कोई गलत काम नहीं है। ये मैं मानता हूँ कि वो कोई गलत काम नहीं है, लेकिन ये काम आपके लिए अच्छी भी नहीं है। और मेरी इस बात से तो आप में से कोई इनकार नहीं करोगे कि movie का कोर्ट रूम वाला सीन थोड़ा सा और कन्विक्शन वाला हो सकता था, क्योंकि कोर्ट रूम के सारे सीन बहुत ही उलझुल थे। movie का सेकेंड हाफ जैसे ही शुरू होता है, कोर्ट रूम का एक सीन आता है जहाँ पे कि मास्टरबेट को यामी गौतम अश्लील बता रही होती है, और इसी अश्लील वाले बात का रिप्लाई देते हुए कांति शरण मुदगल बोलते हैं कि अश्लील कैसे है, और साथ ही वो दो तीन किताब दिखाते हैं, चरम संहिता, कामासूत्र, और ये कहते हैं कि इन किताबों में यह अश्लील नहीं लिखा हुआ है। तो चलिए हम लोग भी मान लेते हैं कि यह काम अश्लील नहीं है, लेकिन क्या अगर आप ये काम कर रहे हो, अगर आप मास्टरबेट करते हो दो दिन, चार दिन, पाँच दिन में, तो क्या आप कभी अपने घनिष्ठ मित्र या फिर अपने छोटे भाई को ये सलाह दोगे करने का? अगर यह अश्लील नहीं है, अगर यह गलत नहीं है, अगर यह सही जगह पर करी जाए और आपका भाई कहे कि मैं इसे अपने प्राइवेट रूम में करूँगा, तो क्या आप अपने छोटे भाई को यह सलाह दोगे कि हाँ यह काम अश्लील नहीं है, तू यह काम कर सकते हो अपने प्राइवेट रूम में? कमेंट करके ज़रूर बताना। कोई काम अश्लील ना हो इसका मतलब ये नहीं कि वो सही है। उसी प्रकार जो काम गलत ना हो ज़रूरी नहीं कि वो सही है। आजकल बहुत सारे डॉक्टर्स कहते हैं कि मास्टरबेशन हेल्थ के लिए सही है, लेकिन क्या हमारे संत महात्माओं ने ये नहीं कहा है कि ब्रह्मचर्य का पालन करो? ब्रह्मचर्य क्या है? हमारे पूर्वज उनके बच्चे जब बारह साल के हो जाया करते थे, वो अपने बच्चों को किशोरावस्था में पहुंचने से पहले गुरुकुल में डाल दिया करते थे ताकि बच्चे इन कामों से दूर रहें। हमारे शास्त्रों में भी यही कहा गया है कि आपकी वीर्य आपकी शक्ति है, आपका बल है। तो चलो मानते हैं कि ये काम अश्लील नहीं है, ये काम गलत भी नहीं है, लेकिन क्या फिर भी इससे ये साबित नहीं होता कि ये काम करने से कुछ ना कुछ तो हानि पहुंच रही है आपको? लोग कहते हैं कि ये काम करने से लोग स्ट्रेस फ्री रहते हैं, वह तो ड्रग्स से भी रहते हैं। इस movie में बहुत बार दिखाया गया है, स्टार्टिंग से एंड दिखाया गया है कि उस बच्चे ने मास्टरबेट किया, उस बच्चे का पिता यानी कि कांति शरण मुदगल बार बार ये डिफेंड कर रहा है कि ये काम कोई गलत काम नहीं है। स्टार्टिंग में तो उसने भी कहा कि ये काम गलत है, लेकिन एंड आते आते उसने इस बात को सही साबित करने लग गया। उसने शुरुआत से अंत तक बहुत सारी किताबें दिखाई, बहुत सारी किताबें दिखाई जहाँ पे कि उन्होंने बताया कि यह काम गलत नहीं है। उसी बीच उन्होंने शुद्ध हिंदी में एक डायलॉग भी कहा था कि स्त्री की योनि पवित्र होती है, जिसमें कि वीर्य की आहुति जीवन को जन्म देती है। और इस डायलॉग में कोई गलत बात नहीं है, लेकिन ये डायलॉग मास्टरबेशन को सही साबित करने के लिए कहाँ से सही है, कहाँ से ये मैच करता है कि मास्टरबेशन सही है। ये डायलॉग था सेक्स को सही साबित करने के लिए, ना कि मास्टरबेशन को। movie शुरुआत तो होती है सेक्स एजुकेशन को लेकर, लेकिन एंड आते आते कांति शरण मुदगल सेक्स एजुकेशन से हटकर सिर्फ अपने बच्चे को सही साबित करने के लिए उन्होंने मास्टरबेशन को सही साबित कर दिया। movie की सबसे एंडिंग में एक सीन है जहाँ पे कि कोर्ट रूम खुले में लगा हुआ होता है। यामी गौतम विवेक से ये सवाल पूछती है कि क्या तुमने जो किया है वो गलत है? उस पर विवेक कहता है नहीं, मैंने जो किया है वो गलत नहीं है, लेकिन मैंने जिस जगह किया है वो चीज़ गलत है। दूसरा सीन, उसी सीन के थोड़ी देर बाद पीछे से सारे लोग हाथ उठाकर कहते हैं कि हाँ मैं भी मास्टरबेशन करता हूँ। कोई बात नहीं, करते हो सही बात है तुम्हारे लिए, लेकिन मेरा आपसे ये सवाल है कि कोई भी टीनेजर जो कि अभी किशोरावस्था में पहुंचा ही है, जिसने इस movie को जाकर देखा, उसके मन में सबसे पहला ख्याल यही आएगा कि movie में दिखाया गया है कि मास्टरबेशन बिल्कुल गलत नहीं है, movie में दिखाया गया है कि ये बिल्कुल अश्लील नहीं है, movie में हजार बार ये चीख चीख कर कहा गया है कि ये काम अश्लील भी नहीं है, ये काम कोई अधर्म भी नहीं है। और इस काम को करने के बाद मैं सबके सामने हाथ उठाकर कह भी सकता हूँ कि हाँ मैं मास्टरबेट करता हूँ, जिसका मतलब ये हुआ कि ये काम कहीं से भी गलत नहीं है, क्योंकि movie यही दिखाया जा रहा है कि एक बच्चे का पिता उसके मास्टरबेशन को सही साबित करने लग गया है। वही बच्चा अपने पिता के सामने कह रहा है कि मैंने कोई गलत काम नहीं किया है। हज़ारों लोग हज़ारों लोगों के सामने ये कह रहे हैं कि ये काम कोई गलत बात नहीं है और मैं भी ये काम करता हूँ। यहाँ तक कि कोर्ट का जज भी ये कह रहा है कि ये काम कोई गलत चीज़ नहीं है, कोई अश्लील काम नहीं है। तो अब आप मुझे बताओ कि जो बच्चा किशोरावस्था में पहुंचा है, जो 14-15 साल का हुआ है, वह बच्चा अगर इस movie को देखेगा तो उसके मन में सबसे पहला ख्याल यही आएगा ना कि जब ये काम गलत ही नहीं है तो क्यों ना मैं भी करूं। कोई इंसान जो कि इस वाले काम को छोड़ रहा है, 20-25 दिन से वो उसने अपने आप को संभाल रखा है, movie को देखने के बाद, घर जाने के बाद उसके मन में भी सबसे पहला ख्याल यही आएगा कि मैं जो काम छोड़ रहा हूँ उस काम को तो यहाँ सही बताया जा रहा है, कहा जा रहा है कि ये अश्लील नहीं है, ये कोई अधर्म नहीं है और ना ही यह कोई गुनाह है। लोग तो ये काम करके प्राउड फील भी कर रहे हैं। और ये बात आपको भी पता होगी कि इंसान कितना भी मजबूत क्यों ना हो, नेगेटिव चीजें उसका ध्यान सबसे पहले खींचती है। किसी भी बुरे काम को दोबारा शुरू करने के लिए बस एक छोटी सी चिंगारी चाहिए होती है। तो उसी प्रकार घर जाकर जब वो बहुत ज़्यादा उत्तेजित हो रहा होगा, उसे मन कर रहा होगा कि दोबारा से शुरू कर दें, उसके मन में ये चिंगारी आएगी कि movie में दिखाया गया है कि ये काम बिल्कुल भी गलत नहीं है। अब मुझे आप बताओ कि उसी जगह पर आप खुद को रखो और उसी जगह पर आप अपने टीनेजर भाई को रखो। तो आप मुझे ये बताओ कि यही काम आप अपने बच्चे को या अपने भाई को करने की सलाह दोगे? बिल्कुल नहीं दोगे। movie में साफ और सिंपल तरीके से दिखाया गया है कि यह काम बिल्कुल भी गलत नहीं है, सब करते हैं, तुम भी कर सकते हो। तो कहाँ से ये चीज़ सही है कि आप एक जजमेंट पास कर दो कि हाँ ये काम सही है। यह movie हर जगह पे सही थी, लेकिन इस movie को इस जगह पे खुद को रोकना चाहिए था। यह कहना चाहिए था कि यह काम गलत नहीं है लेकिन सही भी नहीं है। इस काम के ये कॉन्सिक्वेंसेज हैं, आप ये काम करोगे तो यह ये आपके साथ हो सकता है। और साथ ही जब movie में इतनी बार किताबों को दिखाया गया है, हमारे पुराणों को दिखाया गया है, हमारे वेदों को दिखाया गया है कि ये काम बिल्कुल भी गलत नहीं है, उसी जगह पर बहुत सारी किताब या फिर किसी एक ऐसे किताब को दिखाया जा सकता था जहाँ पे कि ये भी कहा जा सकता था कि हमारे संत कहते थे कि ब्रह्मचर्य का पालन करो, आप अपने वीर्य को नष्ट मत करो, आपकी वीर्य आपका बल है। ये बात आपको भी पता है और मुझे भी पता है, लेकिन movie ने ये बात एक बार भी बताना सही नहीं समझा। अब जो टीनेजर है वो इतना मैच्योर तो है नहीं कि वो इतने अच्छे से रिसर्च करके तब मास्टरबेट करने का डिसीजन लेगा। उसे बस movie में थोड़ा बढ़ावा मिल गया कि ये सही है, लोग प्राउड फील कर रहे हैं तो क्यों ना मैं भी करूं, प्राइवेट रूम में करूं तो क्यों ना मैं भी करूं। और movie यहीं पे गलत साबित हो जाती है, क्योंकि movie जब समाज को एक मैसेज दे रही है तो movie को ये मैसेज भी देना चाहिए कि युवाओं को अपने वीर्य को नष्ट नहीं करना है, वरना ये देश इस movie को देखकर सभी के सभी मास्टरबेट करने बैठ जाएंगे, क्योंकि मास्टरबेट तो गलत नहीं है, ये कोई अश्लील नहीं है, movie में दिखाया गया है कि ये कोई अश्लील नहीं है। तो आप बताओ कि क्या ये चीज़ सही है? पर खैर, मेरी इस वीडियो को बनाने का कोई मतलब नहीं था, लेकिन मेरी ये जिम्मेदारी बनती है कि movie ने जो गलत चीज़ आपके दिमाग में डाल दी है उस चीज़ को आप लोग निकालो कि भाई ये काम सही नहीं है, भले ही आप प्राइवेट में क्यों ना कर रहे हो लेकिन सही नहीं है आपके लिए। पर खैर आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।